नमस्कार दोस्तों, मैं रक्षित आपका इस वीडियो में स्वागत करता हूं। दोस्तों ये मेरा एजुकेशनल वीडियो है, आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। दोस्तों मैं आपकी pension, जीपीएफ, टैक्स की कैलकुलेशन करता रहता हूं, आपको बताता रहता हूं कि आपको pension ठीक मिल रही है या गलत मिल रही है, आपका टैक्स ठीक कट रहा है या गलत कट रहा है, आपका जीपीएफ आपको ठीक मिल रहा है या गलत मिल रहा है। ऐसे ही मैं आपकी pension की कैलकुलेशन, जीपीएफ, टैक्स की कैलकुलेशन करता रहूं। इसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लेटेस्ट मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए, टाइम पे मिल जाए, इसके लिए आप बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। दोस्तों मैं अपना वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। दोस्तों मेरे वीडियोज़ पे बहुत सारे कमेंट आते हैं जिसका रिप्लाई देना थोड़ा मुश्किल होता है। तो दोस्तों आप मेरी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हैं। जब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं नीचे तो साइड में एक ज्वाइन का बटन आता है, आप वो ज्वाइन कर सकते हैं। उससे होगा क्या दोस्तों कि मान लीजिए मेरे पे 100 कमेंट आते हैं और 100 में से जिन्होंने मेंबरशिप ले रखी है, अगर वो कोई कमेंट करता है बंदा तो वो हाईलाइट हो जाएगा, तो जो मैं प्रायोरिटी दूंगा वो पहले उसे दूंगा। तो आप लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3 के अकॉर्डिंग आप ज्वाइन कर सकते हैं मेरे चैनल की मेंबरशिप को। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप मेंबरशिप ज्वाइन कर लेते हैं मेरी, तो अगर आप कोई कमेंट करते हैं तो कईयों के बहुत सारे कमेंट रहते हैं, अगर आप उसमें से कोई कमेंट करते हैं किसी वीडियो पे कुछ पूछते हैं, तो जैसा मैंने आपको बताया कि जो आपका कमेंट है वो हाईलाइट हो जाएगा, मुझे पता लग जाएगा कि इस बंदे ने मेरी मेंबरशिप ले रखी है, तो सबसे पहले मैं उसका रिप्लाई करूंगा। तो इस तरीके से आप ज्वाइन कर सकते हैं मेंबरशिप मेरी चैनल की। दोस्तों आज का जो मेरा वीडियो है ये भी एक कैलकुलेशन पर है। एयरफोर्स के ये पेंशनर हैं, इनकी जो टोटल क्वालिफाइंग सर्विस है वो है 38 इयर्स। इनका जो रैंक है ये है ऑनररी फ्लाइंग ऑफिसर, तो आर्मी में हम बोल सकते हैं इन्हें ऑनररी लेफ्टिनेंट। तो आज मैं इनकी आपको कैलकुलेशन करके बताऊंगा। तो मैं दो तरीके से करूंगा, एक करूंगा वन रैंक वन pension के अकॉर्डिंग और एक करूंगा नोशनल पे के अकॉर्डिंग। अभी इन्हें ई पी पी ओ नहीं इशू है। दोस्तों अगर आप मुझे अपना ई पी पी ओ देते हैं कैलकुलेशन के लिए या फिर ओल्ड पी पी ओ देते हैं, तो अगर जिनके पास ई पी पी ओ नहीं है तो एक बार अपना आप ई पी पी ओ जरूर मंगा लीजिए, ताकि मैं आपकी दोनों तरीके से आपकी कैलकुलेशन कर पाऊँ, ओ आर ओ पी के अकॉर्डिंग भी और नोशनल पे के अकॉर्डिंग भी, कि जो पी सी डी या फिर सी डी ए जो आपको नोशनल पे बना के दे रहा है वो ठीक बना के दे रहा है या नहीं दे रहा है। तो मैं अगर आप मेरे को ई पी पी ओ देते हैं तो मैं आपको नोशनल पे के अकॉर्डिंग भी बता देता हूँ कि आपके जो नोशनल पे बनाई है वो ठीक बनाई है गलत बनाई है। तो एक बार अपना ई पी पी ओ जिन्हें नई इशू हुआ है अभी वो आप मंगा लीजिए अपने रिकॉर्ड ऑफिस या फिर पी सी डी ए बात करके, क्योंकि जब आप मेरे को कैलकुलेशन कर, करने के लिए दें तो अपना ई पी पी ओ भी मेरे को दें ताकि मैं आपकी कैलकुलेशन कर सकूं नोशनल पे के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों चलिए लैपटॉप की तरफ हम शुरू करते हैं कैलकुलेशन। जो एयरफोर्स के पेंशनर हैं जिनका रैंक है ऑनरी फ्लाइंग ऑफिसर और जो आर्मी में हम जिसमें बोलेंगे वो बोलेंगे ऑनरी लेफ्टिनेंट। तो मैं जैसा मैंने आपको बताया मैं दोनों तरीके से कैलकुलेशन करूंगा, OROP के अकॉर्डिंग और नोशनल पे के अकॉर्डिंग। तो दोस्तों अभी इन्हें EPPO नहीं मिला है, फिर भी मैंने इनकी कैलकुलेशन कर दिया कि इनकी नोशनल पे कितनी फिक्स होगी जब इनका EPPO आएगा। तो दोस्तों और ये भी देख लेते हैं कि इन्हें OROP में बेनिफिट हो रहा है या फिर नोशनल पे के अकॉर्डिंग इन्हें बेनिफिट हो रहा है। तो चलिए लैपटॉप की तरफ।
दोस्तों मैं लैपटॉप की तरफ आ गया हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैं आपको ओल्ड PPO दिखा देता हूँ इनका। ये इनका ओल्ड PPO है, मैं अपनी कैलकुलेशन भी खोल लेता हूँ। ये देखिए इनका ओल्ड PPO, आप इनका रैंक देख रहे हैं, Hony Flying Officer Airforce के हैं ये। तो इनकी लास्ट बेसिक पे ड्रॉन है दस पाँच सौ। पहले हम इनकी नोशनल पे फिक्स करेंगे पे मैट्रिक्स के अनुसार। आप इनकी क्वालिफाइंग सर्विस भी देख सकते हैं, अड़तीस चार तेईस। तो चलिए कैलकुलेशन की तरफ। रैंक HFO officer हैं ये, तो एयरफोर्स में ये ऑनररी फ्लाइंग ऑफिसर और आर्मी में हम बोलेंगे Hony Lieutenant. तो सिक्स CPC का पे स्केल भी हमने मालूम कर लिया, पंद्रह छः सौ, थर्टी नाइन हंड्रेड और फाइव फोर डबल जीरो, चौवन सौ ग्रेड पे में आएंगे। Rank HFO grade pay पाँच हज़ार चार सौ, लेवल टेन क्वालिफाइंग सर्विस अड़तीस चार तेईस, जैसे मैंने आपको PPO में दिखाया। डेट ऑफ रिटायरमेंट है इनका इकतीस सात दो हज़ार। तो सबसे पहले हम इनकी पे फिक्सेशन करेंगे नोशनल पे के अकॉर्डिंग सेवन CPC में। तो फिफ्थ CPC में ये रिटायर हुए थे दो हज़ार में, तो उसका लास्ट पे ड्रॉन मैंने आपको दिखाया PPO में दस पाँच सौ, तो यही मैंने लिखा है दस पाँच सौ। तो इसी के अनुसार हम सेवन CPC में इन्हें फिक्स करेंगे। तो फिफ्थ से सिक्स में आने के लिए क्या फॉर्मूला है, दस पाँच सौ into one point eight six plus चौवन सौ, तो ये आता है चौबीस नौ सौ तीस। तो मैं टेबल भी खोल लेता हूँ, कॉन्फिडेंस टेबल। ये टेबल है HFO की, Hony Flying Officer. तो आप पे स्केल भी देख रहे हैं पंद्रह छः सौ, थर्टी नाइन हंड्रेड और चौवन सौ ग्रेड पे में ये फिक्स होंगे लेवल टेन के अंतर्गत। तो नीचे आप देख रहे हैं लास्ट बेसिक पे ड्रॉन यहाँ पे शो हो रही है दस पाँच सौ। तो हम करेंगे फॉर्मूले बेस पर, तो दस पाँच सौ into one point eight six plus पाँच हज़ार चार सौ, तो आता है चौबीस नौ सौ तीस। अब चौबीस नौ सौ तीस को हम इसमें देखें तो ये फिक्स होते हैं चौबीस पाँच सौ साठ और पच्चीस दो सौ नब्बे के बीच में। तो चौबीस नौ सौ तीस किसके बीच में आता है, चौबीस पाँच सौ साठ और पच्चीस दो सौ नब्बे के बीच में। तो मैं आपको कैलकुलेटर में भी दिखाऊं दस पाँच सौ का हम वन पॉइंट एट सिक्स करते हैं तो आता है उन्नीस पाँच सौ तीस, उन्नीस पाँच सौ तीस प्लस चौवन सौ ग्रेड पे, उन्नीस पाँच सौ तीस प्लस चौवन सौ ग्रेड पे। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे आता है चौबीस नौ सौ तीस, जो यहाँ पे भी मेंशन है सिक्स सीपीसी में। तो ये जो अमाउंट है ये सिक्स सीपीसी का है, जैसा मैंने आपको यहाँ पे भी दिखाया चौबीस नौ सौ तीस सिक्स सीपीसी का है। अब सिक्स से सेवन्थ में जाने के लिए हमने चौबीस नौ सौ तीस का टू पॉइंट फाइव सेवन कर दिया तो आ गया सिक्स फोर जीरो सेवन जीरो। अब ये वाला हम देखेंगे कॉन्कॉर्डेंस टेबल में, तो ये फिक्स होते हैं यहाँ पर सिक्सटी फाइव थाउजेंड में। या तो आप सिक्स सीपीसी वाला अमाउंट देख लीजिए चौबीस नौ सौ तीस इन दोनों के बीच में, या आप टू पॉइंट फाइव सेवन करने के बाद जो अमाउंट आया उसे आप देख लीजिए। तो मैंने इसे देखा सिक्सटी फोर थाउजेंड सेवेंटी को, तो ये फिक्स हुए सिक्सटी फाइव थाउजेंड पे। तो दोस्तों अभी इनको ई पी पी ओ नहीं मिला है, जब आएगा तो वो भी चेक कर लेंगे कि उनकी नोशनल पे कितनी बिठाई है, कितनी फिक्स करी है। तो सिक्सटी फाइव थाउजेंड हमने फिक्स कर दी। तो अब pension की कैलकुलेशन कैसे हुई, सिक्सटी फाइव थाउजेंड प्लस एम एस पी पंद्रह पाँच सौ। दोस्तों ये ऑफिसर रैंक के हैं तो इसलिए एम एस पी इनकी काउंट होगी पंद्रह पाँच सौ। जैसा आपने देखा इधर ऑनरी लेफ्टिनेंट और एयरफोर्स में ऑनरी फ्लाइंग ऑफिसर, तो पंद्रह पाँच सौ हमने इनकी ऐड कर दी, टोटल आ गया अस्सी पाँच सौ। तो अस्सी पाँच सौ का फिफ्टी परसेंट चालीस दो सौ पचास, फिर उस पर अट्ठाईस परसेंट डी ए ग्यारह दो सौ सत्तर, तो pension इनकी बन गई fifty one thousand five hundred twenty. अब नॉर्मल रेट की family pension कैसे बनी, बेसिक pension चालीस दो सौ पचास का सिक्सटी परसेंट, तो आ गया चौबीस एक सौ पचास, उस पर अट्ठाईस percent D A six seven six two, तो इनकी family pension नॉर्मल रेट की बन गई थर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेल्व। दोस्तों ये तो हुई कैलकुलेशन नोशनल पे के अकॉर्डिंग, हमने बता दिया कि सिक्सटी फाइव थाउजेंड इनकी फिक्स होगी पे मैट्रिक्स के अनुसार, जैसे मैंने आपको यहाँ पे भी दिखाया था सिक्सटी फाइव थाउजेंड इस टेबल के अनुसार। अब चलते हैं ओ आर ओ पी के अकॉर्डिंग। अब हम इनकी pension फिक्स करेंगे ओ आर ओ पी के अकॉर्डिंग जो ये अभी ले रहे हैं। तो ये आ गई हमारी ओ आर ओ पी के अकॉर्डिंग। तो मैं ओ आर ओ पी की टेबल भी निकाल लेता हूँ। ये आ गई हमारे पास ओ आर ओ पी की टेबल। जैसे मैंने आपको बताया दोस्तों, इनका रैंक है Hony Flying Officer, एक ऑफिसर हैं ये, तो ये आर्मी में आएंगे Hony Lieutenant, तो वही हमें ओ आर ओ पी में देखना है इनका Hony Lieutenant, ये आप देख रहे हैं। तो हमें यहाँ पे आना है, ये देखना है हमें। तो Hony Lieutenant हम देखेंगे, इनकी क्वालिफाइंग सर्विस है तैंतीस साल से ऊपर, अड़तीस साल है, जैसा मैंने आपको यहाँ दिखाया था अड़तीस साल है, तो हम वही देखेंगे।
तैंतीस साल से ऊपर, तो ये ऑनररी लेफ्टिनेंट आते हैं सबसे लास्ट में सोलह एक सौ साठ पे। तो ये हमने मेंशन कर रखा है सोलह एक सौ साठ, इसका टू पॉइंट फाइव सेवन कर दिया तो आ गया forty one thousand five hundred thirty two. इस पर हमने डी ए लगाया अट्ठाईस परसेंट, तो आ गया इलेवन सिक्स टू नाइन। तो उनकी pension बन गई fifty three thousand one hundred sixty one. Normal rate की family pension क्या बनी, सिक्सटी परसेंट हमने कर दिया बेसिक pension का, जो ये आया था forty one thousand five hundred thirty two, तो आता है ये twenty four nine two zero, twenty four thousand nine hundred twenty. इस पर लेटेस्ट अट्ठाईस percent D A six nine seven eight, तो इनकी नॉर्मल रेट की family pension बन गई thirty one thousand eight hundred ninety eight. दोस्तों अब आप ये देख रहे हैं इन्हें जो pension पर फायदा हो रहा है वो हो रहा है ओ आर ओ पी के अकॉर्डिंग। ओ आर ओ पी में इनकी pension बन रही है fifty three thousand one hundred sixty one और नोशनल पे पे बन रही थी fifty one thousand five hundred twenty. Family pension में भी ओ आर ओ पी के अकॉर्डिंग इन्हें फायदा हो रहा है thirty one thousand eight hundred ninety eight और नोशनल पे पे सिर्फ बन रही है थर्टी थाउजेंड नाइन हंड्रेड ट्वेल्व। तो दोस्तों ये जो आप pension ले रहे हैं ये ओ आर ओ पी के अकॉर्डिंग ले रहे हैं, तो ओ आर ओ पी इन्हें बेनिफिशियल है और इन्हीं में इन्हें फ़ायदा हो रहा है। तो मैंने आपको दोनों तरीके से बता दिया, नोशनल पे के अकॉर्डिंग और ओ आर ओ पी के अकॉर्डिंग। दोस्तों ऐसे ही मैं आपकी pension की कैलकुलेशन करता रहूँ, आपको समझाता रहूँ कि आपको pension ठीक मिल रही है गलत मिल रही है। दोस्तों जब भी आप मुझे अपनी pension calculation भेजें तो अपना ई पी पी ओ जरूर भेजें। ई पी पी ओ अगर नहीं आया है तो वो मंगवा लीजिए ताकि मैं पूरे सही तरीके से आपकी pension कैलकुलेट कर सकूं। तो आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करें और आप चैनल को सब्सक्राइब करें। और अगर आप मेरी मेंबरशिप लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, ताकि जो आपके कमेंट हैं वो मेरे लिए फर्स्ट प्रायोरिटी बने। मैं पहले उनके जवाब दूं फिर बाकी के मैं आंसर दूं, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे कमेंट रहते हैं जिनका रिप्लाई करना मेरे लिए मुश्किल रहता है। तो अगर आप मेंबरशिप लेते हैं तो वो आपके लिए भी ईजी हो जाएगा और मेरे लिए भी ईजी हो जाएगा कमेंट करने के लिए, क्योंकि आपका कमेंट हाईलाइट हो जाएगा, सबसे ऊपर आ जाएगा, मुझे पता लग जाएगा कि आपने मेरी मेंबरशिप लेवल ले रखी है। तो आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिए ज्वाइन बटन पे लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री जो भी आपको लेना है वो आप ले सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो दोस्तों वीडियो मैं यहीं एंड करता हूँ। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और चैनल आप शेयर कर सकते हैं, मेरे वीडियोस आप शेयर कर सकते हैं ताकि सबको नॉलेज मिले, वो अपनी pension निकाल सकें, खुद पता ला सकें उनको pension ठीक मिल रही है गलत मिल रही है। Thank you very much.